श्रीमती गांधी का जन्म 9 दिसंबर 1946 को इटली में हुआ था। अपनी प्रारंभिक शिक्षा के बाद उन्होंने एक विदेशी भाषा के स्कूल में दाखिला लिया, जहां उन्होंने अंग्रेजी, फ्रेंच और रूसी भाषा का अध्ययन किया। कैम्ब्रिज में उनकी मुलाकात राजीव गांधी से हुई, जहां वे एक अंग्रेजी भाषा का कोर्स कर रही थी। उन्नीस सौ अड़सठ में उनकी शादी नई दिल्ली में हुई थी। उनका एक बेटा राहुल, एक बेटी प्रियंका और दो नाती हैं। श्रीमती गांधी ने अपना अधिकांश विवाहित जीवन अपने परिवार की देखभाल करने वाले एक आम नागरिक के रूप में बिताया। वे अपनी सास इंदिरा गांधी के कई आधिकारिक कर्तव्यों के दौरान एक साथी रही और अक्सर उनकी परिचारिका के रूप में काम करती थी। उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ इक्यानवे के दौरान जब उनके पति प्रधानमंत्री थे और तत्कालीन लोकसभा में विपक्ष के नेता, तब उन्होंने सीमित सार्वजनिक भूमिका निभाई तथा देश और विदेशों में उनके दौरे पर अधिकतर उनके साथ रही। साथ ही उन्होंने उत्तर प्रदेश राज्य में अपने संसदीय क्षेत्र अमेठी में स्वास्थ्य शिविरों और अन्य कल्याणकारी गतिविधियों पर ध्यान केंद्रित किया। मई उन्नीस सौ इक्यानवे में अपने पति की हत्या के बाद उन्होंने एक गैर सरकारी संगठन राजीव गांधी फाउंडेशन और इससे संबंधित विचारधारायुक्त Rajiv Gandhi institute for contemporary studies की स्थापना की। इनके अध्यक्ष के रूप में उन्होंने खुद को उनकी गतिविधियों में व्यस्त कर लिया जो उनके पति की विरासत की याद दिलाती हैं। वे कई अन्य गैर सरकारी संगठनों का भी नेतृत्व करती है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में लोकसभा चुनावों के कुछ समय पहले कांग्रेस पार्टी की रैंक और फाइल की व्यापक मांगों के जवाब में उन्होंने सार्वजनिक जीवन में प्रवेश किया। उन्होंने पार्टी की ओर से जोरदार अभियान चलाया और अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी की अध्यक्ष बनी। श्रीमती गांधी को पहली बार उन्नीस सौ निन्यानवे में अमेठी संसदीय निर्वाचन क्षेत्र से संसद सदस्य चुना गया, जिसके बाद वे लोकसभा में विपक्ष की नेता बनी। 2004 के आम चुनावों में उन्होंने अपनी पार्टी के चुनावी अभियान का नेतृत्व किया, जिसके परिणामस्वरूप सीटों की सबसे बड़ी संख्या हासिल की गई। इसने कांग्रेस पार्टी को गठबंधन सरकार यूपीए बनाने में सक्षम बनाया। इस चुनाव में उन्हें उत्तर प्रदेश में रायबरेली से संसद सदस्य के रूप में निर्वाचित किया गया था। कांग्रेस पार्टी ने सर्वसम्मति से उन्हें संसद में अपने नेता के रूप में निर्वाचित किया और इसलिए उनके प्रधानमंत्री के रूप में शपथ लेने की उम्मीद थी। हालांकि उन्होंने गठबंधन सरकार का नेतृत्व करने के लिए पद स्वीकार करने से इनकार कर दिया और डॉक्टर मनमोहन सिंह को नामांकित किया। संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन की अध्यक्ष होने के अलावा वे संसद में कांग्रेस पार्टी की नेता हैं। मई 2006 तक वे राष्ट्रीय सलाहकार परिषद एनएसी की अध्यक्ष भी थी, एक मंच जिसने सामाजिक आर्थिक महत्व के क्षेत्रों में सरकार को आवधिक सिफारिशें की थीं। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, सूचना का अधिकार अधिनियम, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य mission, mid day meal scheme, Jawaharlal Nehru शहरी नवीनीकरण मिशन और राष्ट्रीय पुनर्वास नीति एनएसी की सिफारिशों में से हैं जिन पर आधिकारिक कार्रवाई की गई है।